झारखंड की त्रिकुट पहाड़ी पर रोपवे हादसे के बाद ट्रॉलियों में फंसे लोगों में से अब तक सैंतीस को रेस्क्यू कर लिया गया है। बीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर चार ट्रॉलियों में अब तक कई लोग फंसे हुए हैं। वहीं अब तक तीन लोगों की इसमें मौत भी हो चुकी है, एक दर्जन लोग जख्मी हुए हैं, जबकि रेस्क्यू किए गए लोगों में से आधा दर्जन लोग अब बीमार हो गए हैं। इन सभी लोगों का देवघर के स्थानीय अस्पताल में इलाज चल रहा है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि देवघर के त्रिकुट पर्वत पर रविवार शाम करीब पाँच बजे रोपवे का सैप टूट जाने से चौबीस में से तेईस ट्रॉलियों पर सवार कुल लगभग नब्बे लोग पहाड़ी और खाई के बीच में फंस गए थे। इनमें से अट्ठाईस लोगों को रविवार को ही एन डी आर एफ और स्थानीय युवकों ने रस्सियों और हेलीकॉप्टर के जरिए सुरक्षित निकाल लिया था, जबकि पहाड़ी के निचले हिस्से की ट्रॉलियों में फंसे बीस से पच्चीस लोग खुद किसी तरह निकल पाने में कामयाब रहे। बाकी पचास लोग ट्रॉलियों में फंसे हुए थे, जिनमें से सैंतीस लोगों को सोमवार को बाहर निकाल लिया गया। सोमवार को चलाए गए रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान तेज हवा और रोपवे के तारों की वजह से भारी परेशानी हुई। इस वजह से सेना के हेलीकॉप्टरों को कई बार ट्रॉली के नज़दीक पहुंचकर भी वापस लौटना पड़ा। कई ट्रॉलियों में फंसे लोगों तक ड्रोन के जरिए बिस्किट और पानी पहुंचाया गया। झारखंड रोपवे के हुए इस हादसे पर केंद्रीय गृह मंत्रालय की नज़र बनी हुई है। मंत्रालय की ओर से सोमवार को कई बार अपडेट लिया गया है। स्थानीय सांसद निशिकांत दुबे ने रविवार को हादसे के तुरंत बाद गृहमंत्री को इसकी जानकारी दी थी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देवघर जिला स्थित त्रिकुट पर्वत के रोपवे का तार टूटने से हुए हादसे पर गहरा दुख जताया है। रांची एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा है कि इस हादसे के बाद युद्ध स्तर पर राहत एवं बचाव कार्य चलाया जा रहा है। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjab kesari dot com के साथ।